नवस्कार आप देख रहे हैं पूछता है उत्राखंड मैं हूँ आपके साथ तिलक्चावला उत्राखंड के चुनावी नतीजों को लेकर अब तरह तरह के गणित लगाए जा रहे हैं बीजेपी हो कॉंग्रेस हो सभी अपनी जीत के दावे कर रहे हैं लेकिन पिछले चार विधानसभा चुनाव के ट्रेंड को भी देखा जा रहा है और अगर इस ट्रेंड को देखेंगे और समझेंगे तो कई तस्वीर सामने आ जाएगी जो अभी धुन्दरी तस्वीर है और 10 मार्स तक का सब इंतजार कर रहे हैं लेकिन इन आकड़ों के जरिये जो आज हम आपको दिखाने वाले हैं उसके जरिये आप समझ जाएंगे कि आखिरकार संकेत और संदेश क्या है जब भी चुनाव में किसी दल ने ज़्यादा वोट हासिल किये तो वही सत्ता पर काबिस हो गया लेकिन उत्राखंड में एक गणित और भी है और वो गणित बेहत दिल्चस्प है वो गणित है बीएसपी का यूकेडी का निर्दलिये का और अब एक फैक्टर और जुड़े का आम आदमी पार्टी ऐसे में जो वोट प्रतीशत का गणित है उसको सुलजाने में हर दर लगा हुआ है उत्राखंड के इतिहास के पन्नों को पल्टे तो सबसे पहले 2002 का जिक्र जरूरी है जब पहला चुनाव हुआ कॉंग्रेस का वोट प्रतीशत बीजेपी से ज़्यादा था कॉंग्रेस की सरकार बनी 2007 के चुनाव में बीजेपी का वोट प्रतीशत ज़्यादा था अब बीजेपी की सब सरकार बन गई थी लेकिन 2012 यहां पर महत्पूर है कॉंग्रेस का मत प्रतीशत यानि जो वोट परसेंटेज है वो कुछ ही परसेंट के इर्दगिर्द था बीजेपी और कॉंग्रेस के बीजेपी एक सीट का फर्क लेकिन यहां पर गेम खेला बीजेपी ने और बीजेपी लगातार हम कहते हुए आए है कि डिसाइडिंग पेक्टर है लेहाजा बीजेपी ने सरकार बनने में महज जो एहम रोल निभाया वो 2017 में बीजेपी और कॉंग्रेस के वोट पर्तीशत का जो अंतर था उसमें भी एक वोट पर्तीशत बीजेपी का भी था ऐसे में इतिहास के पन्नों को पल्टें और देखें और समझें तो संकेत बिल्कुल साफ नजर आता है अब देखिए यह आकड़ा जो हम आपके सामने रख रहे हैं 2017 का आकड़ा है जब एक तरफा वोट पड़ा था बीजेपी को 46 पर्तीशत 47 पर्तीशत के आसपास कॉंग्रेस को देखिए 33 पर्तीशत के आसपास बीजेपी को 60 पर्तीशत UKD को 0.4 लेकिन निर्दलिय का वोटिंग पर्तीशत देखिए यह है 10 पर्तीशत के आसपास यह 2017 का हम जिकर कर रहे हैं और 2017 के बाद अब थोड़ा सा पीछे चलेंगे 2017 के बाद हम चलेंगे 2012 के गणित की तरह अब 2012 का गणित यह कहता है कि BJP और कॉंग्रेस के वोट प्रतीशत को देखिए बहुत दिल्चस्प वाकड़ा यहां कुछ पर्सेंट वोट इधर से उधर हुए सरकार कॉंग्रेस ने बनाई लेकिन दोनों को लगभग एक प्रतीशत वोट जो है ना इधर ना उधर कुछ पॉइंट का फरक आप देख रहे होंगे लेकिन यहां पर भी BSP का वोट प्रतीशत देखिए जिसे आप नजर अंदाज नहीं कर सकते लगभग 13 प्रतीशत वोट BSP को 2012 में भी मिला था जिसका जिक्र लगातार मैं कर रहा हूँ अब UKD का भी लगभग उस वक्त दो प्रतीशत के आसपास वोट बैंक था लेकिन निर्दलियों का वोट बैंक एक पर फिर से देखिए 13 प्रतीशत दी के आसपास 12 प्रतीशत दी अब 2007 के अंक कड़ित को भी आपको दिखाते हैं 2007 का यह अंकड़ित देखिए जब BJP को लगभग 32 पीज़ दी Congress को लगभग 30 पीज़ दी BSP को लगभग 12 पीज़ दी UKD को लगभग 6 पीज़ दी और निर्दलियों फिर 10 पीज़ दिखाई देते हैं अब देखिए BSP का वोट प्रतीशत यहां पर भी लगभग 12 पीज़ दी दिखाई दे रहा है अब 2002 का गड़िज भी देखिए 2002 का गड़िज भी यहां पर दिल्चस्प है 2002 का जो वोट प्रतीशत है BJP का लगभग 26 पीज़ दी और Congress का लगभग 27 पीज़ दी पर भी एक प्रतीशत का ही अंतर है और BSP देखिए फिर से 11 प्रतीशत वोट है और UKD लगभग 6 पीज़ दी के आसपास और निर्दलियों का अकड़ा फिर से देखिए हैरान करने वाला लगभग 16 पीज़ दी 2002, 2007, 2012 और 2017 का अंगड़ित हमने आपको दिखाया जो संकेत और संदेश दे रहा है अपने महवानों की तरफ हम रुख करें लेकिन उससे पहले दो रादनेतिक बयान आपको सुनाते हैं और फिर सीधा रुख करेंगे अपने महवानों की तरफ जरा सुनिए रादनेतिक गल्यारों में क्या कुछ चर्चाएं हैं इसी एक गड़ित को लेकर और फिर से हम कह रहे हैं निर्दली और ब्स पी के बाद अब यहाँ पर एक और फेक्टर आजाता है वो है आम आगनी पार्टी का लेकिन पहले जरा कुछ रादनेतिक बयान से नहीं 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 कभी यह इसी तरी बनती है देखिए मत प्रिशत के वल बहुत ही कम रहा पिछली बार के पीच्छा 0.27% कम हुआ है और निश्चित रूप से उसका कॉंग्रेस को फाइदा होगा हर अपिचा जबी मत्दान बढ़ा है तो विपक्ष को फाइदा होता है और उसका फाइदा होगा जो जो रुजहान आ रहे हैं जो बूद इस तरज जो खबरें हम तक आ रही है उन खबरों में भी एक असी खबर यह आ रही है कि कॉंग्रेस को फाइदा हुआ है और कम मत्दान होने का हमको कोई नुक्सान नहीं है और निश्ची तरुप से हमको उसका फाइदा होगा देखे मुझे जहां तक जानकारी है वोट शेयर लगभग पिछले चुनाव जैसा ही रहा है बहुत मामूली अंतर कहीं थोड़ा सा ज्यादा या बहुत मामूली सा कम पूरे परदेश की यह इस्तिती रही है और मेरा पूरा विश्वास है कि पढ़िणाम भी पिछले चुनाव जैसे ही आएंगे भारती जनता पार्टी भारी बहुमत से सरकार लोगतंत्र में चुनाव सबसे बगा उस्सव होता है और उस उस्सव में कुछ खटी चीज़े होती हैं कुछ मिठी चीज़े होती हैं कुछ खटी चीज़ों में से यह भी है देभूमी का दंगल किसके नाम होगा, किसका बनेगा खेल और किसका बिगडेगा खेल आखिरकार ये अंगडित कहता क्या है उत्राखंड के सियासी इतिहास के पन्नों को पलटते हुए कुछ किस्से और कुछ आकड़े हमने आपके सामने रखे सीधा रुख करेंगे अपने महमानों की तरफ आपको बता दे आज हमारे साथ जो महमान जुड़ रहे हैं उनसे आपका तारूफ करवा देते हैं हमारे साथ इस वक्त बीजेपी की तरफ से हनी पाठक इस कारिक्रम का हिस्सा है साथी साथ लगपत बडोला साथ जुड़ गए हैं कॉंग्रेस की तरफ से साथी मनोज इस्टवाल जी हमार साथ जुड़ेंगे वरिश्पत्रकार हैं और उत्राखंड की सियासत को बहुत लंबे अर्से से कवर करते हुआ हैं और साथी उत्राखंड कांती दल से हमने कमल कांत को आज इस कारिक्रम में आमंत्रित किया है आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है सबसे पहले मैं मनोज सर आप से इस कारिक्रम की शुरुआत करना चाहूँगा जरा ये अंक गणित का खेल जो मैंने अभी देखा और समझा जरा गहराई से समझाएए आकरकार ये अंक गणित कुछ संकेत और संदेश देरा या फिर इंतजार दस मार्च तक का ही करना होगा गुलाब हाग जादा हुआ है और इस बार मुझे लगता है कि जो अंक गणित पे जो जोड होता है जोड की जगे माइनस माइनस जोड भी इस पर आमिल करना पड़ेगा प्रचंड पहुमत के साथ जिस परसंड के साथ पिसली पर सरकार में आई ति लगता है इस बर ठटने वाला है मुझे लगता है कि वो अर्थिस तक आ सकते हैं मिचे पर्संड तक आ सकते हैं कॉंगरेस का भोट पर्थिशन बढ़ने की उमीद है यह वो 33 से 35 सकता है आप आप भी पार्टी भी 12 से पंदर के पीश काउंट होती है और निर्दाली और UKD को अगर जोड दिया जाए तो वो भी 12 से पंदर के आसपास दोर भाग करेंगे तो सौबाइस दोर पर इसमें पर् करकार बनाने के लिए 2012 वाली स्थितिना आप यानि यानि आप यह समझा रहें एक निया PDF खड़ा हो सकता है एक निया PDF का जनम हो सकता है इसा भी अनौन लगा जा रहा है क्योंकि जिस तरीके से लिक्ति शुपी साथे रहे उससे तो यह लगता है कि कहीं न कहीं गढ़बंदन की और भी शूचे जा रहा है लेकिन काउरेस जिसनी आस्वस्त लगड़ी है पेरे हिसाब दे उतनी आस्वस्त कैसे है उस पर नूलत जो लगातार पत्रिकारता करते आए और राजनी सिख पूरे इस चुनाओ को कबर करते रहे उन पत्रकारों की पेचे जरूर है कि यह कॉंगरेस किस तरीके से पहले ही मुख्यमंती का चुनाओ कर रही है और भाजपा के पिर डॉक्टर रमेश लोगया निसंद आके कहते है कि मुख्यमंती अगर चेंगर सकार बोले तो मैं हर दम तयार हूं लेकिन डरे हुए दोनों ही राजनी सिख जो राष्ट्यदर है दोनों ही डरे हुई है उसके आकडों के हिसाब में लग रहा है कि जब बासपा दो तीन ठीटे लाने को तयार है यूगेटी खाता खोलने को तैयार है निर्वल यह तीन की जीतने की उमीद है और उसमें अगर दोनों राष्ट्यदल फुल फ्ले सरकार में पैतालिस-पैतालिस की बात कर रहे हैं कि हमारे पत्याक्षी जीत रहे है तो भही मुझे लगता है कि उत्रा खट बिलांसवा फिर तो 100 सीटों को पार कर रही मैं अपने राजनितिक मेहमानों की तरफ रुख करूं मेरे को एक थोड़ा सा और आपसे ग्यान चाहिए था क्योंकि आपके कॉंटेक्स बहुत अच्छे हैं मेरे तो इतने नहीं है लेकिन मुझे फिर भी कोई बता रहा था कि यह जो दो-तीन निर्दलिये हैं जिनके जीत पर आचुके हैं क्या यह सच है जी सच्चा ही यह है कि जिसको बोनते हैं एक फूर्ट तो नहीं कहुंगा लेकिन हां कुट्टी पिक यह हिसाब से अखर देखा जाए तो हरी स्नावत उत्रा खंटी राजजीती में सबसे ज्यादा एडवास में चलने वाले राजजीता के जा सकते हैं और वो इस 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 जानते हैं कि जानते हैं कि जानते हैं उन्हों किस तरीके से प्रेसर दोना है और यही कराण का उनुरी सबस्टे पहले हैं कि मैं मुख्यमंत्री बनूंगा बना घर में बैटूगा इस वाज़ तोर पे वो यह यह चताना चाहरे थ दिया उदर राजनीती के जो चानक के कहे जाते हैं जो गश्रचोड में बहुत माहिर है डोक्तर निशंग ने अपने पत्ते खोंद दिये कि मुख्यमंत्री अगर उन्हें बोला जाए तो एक दम सुन्त बनने को तयार है रही बात जिन कंगेक्स की जीतने की उमीद जताए जा रही है वो एक मातर राजकुमार ठुक्राल कहीं रडार पे हैं कि वो जीत है ना ने वो तो कहते हैं कि पार्टी मेरी मा है वो कहते है पा जीते ते और दूसरी विचारधारा को समर्थन दे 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 और 2012 में ऐसा ही हुआ था मैं मैं आरे के मरो सर एक मिनटा हरनी पाठक जी मनो जिश्टवाल जी कहरें कि इस बार ये 2017 नहीं है मैंडम ये कहरें 2012 है गंगा में पानी बहुत बह गया है और ये कहरें कि संपर्क साध अजय लीजिए 3-4 निर्दलिये जीतने के असार है रडार पर है की नहीं एक देखिए ऐसा है तो इस तो इन दे दे जाहिए 10 माँश को पिटारा खुलेगा जनता ने क्या स्विकार किया है का इसको डर किनार किया है वह भी वक्त ही बताएगा 10 माँश को जैसे ही पद्टे से छोड़ देते हैं वक्त आएगा वक्त में पता लगते हैं आप तो कॉंग्रेस के नेताओं की तरह बाते कर रही है मैडम मुझे तो लगा आप वो बीजेपी हैं जो कहते हैं कि चुनाव के अगले दिनी मन्थन और चिंतन शुरू हो जाता है कि फूस पर कितना वोट पड़ा पड़ा पर लोग बता है तो आप कहते कि आपको अत्यादिक विश्वास है तो मैं आपकी आपकी बार 60 पार का नारा लगा दो मैं तो सिर्फ यह कहा रहा हूं कि जीत रहे हूं ना वक्त बताएगा जंता ने अपने वोट को बंद कर दिया है दस मार्श को खुलेगा दस तक तो बात रहेगी ही रहेगी यानि इस हिसाब से आपको लगभग 48 पीज़ी के वोट चाहिए होगे मैडम अपकी बार 60 पार तो फिर तो आपको 48 पीज़ी और 50 पीज़ी के आसपास वोट चाहिए वोट तो पड़े ही है ना वक्त बतायागा कि 10 मार्च को कितना ज्यादा आकड़ा सही हम लोगों का निकलता है कितना ज्यादा नहीं सही निकलता है और दस मार्च को अपने आप नतीजह सामने आ जाएगा और जिस तरकार से कॉंटेस पार्टी इस समय नाच भी रही है कॉंटेस का रहले में धूम भी मचा रही है मैंने वीडियो देखे वें तो वो उनका कॉंटेशन नहीं ओवर कॉंटेस दिखा रहा है इतना हम लोग ऑवर कॉंटेंस नहीं होते हैं वक्त बता देगा ओके लगपत जी सुना हनी मैडम क्या कह रही है कि वक्त का इंतजार करिये पहले से ढोल लगारे बजा रहे हैं इस से कुछ कुछ हासिल नहीं होने वाला कोई कह रहा है कि स्वेंभू की भाईया मैं ही मुख्य मंत्री बनूंगा वन्ना घर पे बैठ जाओंगा कोई कह रहा है कि भाईया देखिया हमारी सरकार आ रही है यह कहरें इंतजार करो अभी EVM है मतलब EVM मतलब EVM खुलने दो अभी प्लीज अन्यता मतलीजेगा अन्यमेडम मैं EVM खुलने की बात कर रहा था प्लीज लगपज जी अवाज आ रही है बिल्कुल बिल्कुल सर अपनी बात रखिये लेके मैं आप से कह सकता हूं जिस में सब्सक्राइब कर दो आपने पर देश्टेक्ष पर आप लगाए बीतर गाज किया और जो इसा ब्यापारी ता हूं लाकुं को का मालिक तीज जी लिया है उन्होंने आरूप लगाये बिसंस्ति उप्तिया है इनके कहीं बिधाया कहीं मन्सित पर आरूप लगाया है यह कि लोगों के बीत जाकर पांता दिन बाद पता चल जाता है तो आप लोड़ता है अपने बूश परचेंड में दफ से लेकिन केवल और केवल उत्राखंड नहीं नहीं खुण लगपज जी आपके और दिक्कत आ रही है सर आपका और बार कट रहा है डिस्कनेक्ट हो रहा है आपके फोन पर फोन आ रहा है जिसमें समस्य आ रही है कि लगजी है अरे सर आवाद आरी यह कट रही है आपकी आवाद मैं यह जानना चाह रहा हूं वह यह कह रहे कि ऑवर कॉंफिडेंस है ठीक है उनके नेता के रहे भीतर घात के आरोप 2012 में भी लगे 2017 में भी लगे वह तो विधायक लगाते हैं ना की भीतर घात हुआ जो जितने वाले होते हैं बीतर घात हुआ मैंने आप से कहा है कि हमारा विश्वाद करने का कारणी है कि आप देखोगे कि दो अज़ा हुए हैं वाहां पार्टियों ने लग लग अपने वोट परसेंट से उत्रा सर मैं दुबारा कनेक्ट कर रहा हूं आपके ऑडियो बार बार कट रहा है वो लिए हनी पाठक दी व कोई कह रहे कि भीतर घात हो गया आपके नेता कह रहे कोई कह रहा है कोशिक जी ने कर दिया कोई कह रहा है उन्हों ने कर दिया कोई कह रहा है इन्हों ने कर दिया वो कह रहे भीतर घात हो गया या नि बंटाधार हो गया आपका तैह है बोली हनी देखिए ऐसा है बुतोला और दूसरा में यह कहना चौंगी कि अगर हमने आरोप लगा तो संग्छन महामंत्री से लगाया उनसे बात करी है वह उसका पर शासन सहीती देखी कि क्या करना ठीक है क्या करना ठीक नहीं है तो यह हमारे अंटर घर की बात है ना जनारदन जो है जनता जनारदन का हम लोगो तो आप ही के नेता लगा रहे हैं तो पार्टी के संगिखन महामंतरी से लगाया है वो उसको देखेंगे वो उसको समझेगे आरोप तो आपके प्रदेश अद्रक्ष पर ही है कि बीतर गात किया है उस पे भी जाच लगी हुई है जाच चल रही है जाच के बाद देखा जाएगा आरोप कि उसके पीछे कोई कारण है वो भी देखा जाएगा और ये मैं आपको विश्वास दिला सकती हूँ कि कि तने भ ये प्रदेश अद्रक्ष के खिलाब जाच कौन कर रहा है हाँ नी मैडम प्रदेश अद्रक्ष के खिलाब जाच कौन कर रहा है जाच करवारी है प्रदेश महामंत्री संगचन ही हमारे आँ देखते हैं कि जो आरोप लगे हैं वो किस प्रकार से कितने हद तक सही है कितने ह कि मन की भादना है कि शायद वहम है तो यह चीजें हमारे आप प्रदेश महामंत्री संग्चान ही देखते हैं अच्छा प्रूस्टा चाहिए लेकिन हनी जी कह रही है कि ऐसा कुछ नहीं है भीतर गात हुआ तो उसकी जाच भी होगी अगर हुआ तो अब प्रदेश के होता है कि अगर किसी एक नेता को किसी एक हटी नेता को कोई कुछ कह देता है तो पूर्व राजमंत्री कोई थपड जड़ दिया जाता है और अभी तक उसकी जाच नहीं बिठाई जाती है कम से कम ऐसा तो नहीं होता है और कम से कम कॉंग्डेस का रहाल है कितरह तोड़ प और संग्टन के कार्यकरता हों पर छोड़ा जाता है लगपाजी को आडियो आगया लगपाजी कनेक्ट और फिर उसके बार मेरसाद कमल कांच जी भी जुड़ गए बोलिया लगपाजी जल्दी से फिर मैं मनुसर आपके पास आरो देखें मैंने आप से कहा है कि तौंगेश का आने का जो मैं आप से करक्यों में छेतर में विरा हूँ अपने चमोली जनपाज के अंदर आओं लेकि उससे महत्वपोन यह है कि दोजार सत्रा के चुमाओं से यह आप आँखलं करेंगे निश्चित उससे उतरवारत के जितने दिराज रहे हैं जहां पर मोदी जी का उसमय पर्चंड वेग था और उनके उसमें सारे राजियों में हर बड़ी बड़ी पार्ट जोने पंदर से बीस परक्रेंड बेंग को होया है लेकिन केवल उत्रा खड़ने कैसा राज आता जहां पर कॉंग्रेश के बोर्ड बेंग म का बोर्ड बेंग भीस पीजेपे से चुड़ने की वजह से हम निश्ची तूर्श संक्याबल में कम आई लेकिन हमारे बोर्ड बेंग में कम अंता नहीं आया था और इस समय लोगों ने बहुत जारा जो भात्ता का कुशातन रहा है उसको लेकर के जनता में बड़ा आक्रो में थी और कॉंग्रेस को उसे जनादेश को देने का काम किया और उसे जो उत्राखन यह भाजबान के कुशातन से मुक्त चाहता था यहां के लोग उस मुक्त के लिए लोगों ने एक ब्यान चेरा और लगपजी प्रैक्टिकल बात करिए ना अभी मुझे मनोसल ने बताया यह 2012 वारी सिती पैदा हो सकती है मतलब यही निर्दलिये यही PDF यही BSP मैं तो देख रहा हूं और मैं लगातार यह बात कह रहा था और सब भी कह रहा था और आज भी कह रहा हूं BSP किंग नहीं तो किंग मेकर हर बार साबित हुई है वोट परसंट के हिसाब से अब यह सीट लेकिन सीटे कम आप आती है जहां तक मुझे लगता है जितना मैंने आकलन क्या विक्ति गत्रूर से जहां जहां मैं परचार में गया हूं और कई सीटों पर आएगी मैं आप से कह सकता हूं पर यहां पर आप यहां पर आपके ला रहे हैं मनोसर कह रहे हैं कि हरी शुरावत जो है वह भविश्य की राजनिती के हिसाब से कदम उठा चुके हैं लगभग चार नेताओं के साथ संपर्क में हैं अब बताइए ऐसी आपके ला रहे हैं मैं सर को उनको बहुत ज्यादा राजनिती का उन्भाव है उन्होंने देखा वे उनको बहुत अच्छी बाते कह रहे हैं लेकिन मैं यह कह सकता हूं कि देख लीजेगा कि जो आपने परिशावत जी ने का कि मुख्यमंत्री में बहुत तो घर बैठ जाओंगा नेको जो एक अब यही बात रणजीत रहावस से बुलवा देते हैं या पृत्तम सिंग से बुलवा देते हैं मनोच जी का पर है सवाल उठाना बंद हो जाएगा बहुत सवाल उठाते हैं कि अंदर देखा हूँ जिस तो से पिक्तम सिंग भाई गनेश गोध्याल जी और हरी शावत जी दूसरे को भाईटी कर रहे थे और मिठाई खिला रहे थे उससे आपको लगता है कोई मत भीत नहीं कॉंग्रेस में आ यह मैं कह सकता हूँ कि जो आंकल न लगा है कॉंग्रेस कि मैं आप से पुनों कह रहा हूँ कि इस समय जनता है हाँ 2016 की तारीक बता देता हूं यह जो बवाल होने वाला था उससे दो दिन पहले वो कमरे से बाहर निकलेते दोनों से मुलाकात करके और मिठाई खिलाई थी इसलिए मिठाई सब खिलाई है अच्छी बात है ओके कमल क अच्छी कुछ उमीद है उत्राखंट क्रांती दल को या फिर आम आदमी पार्टी ने आप लोगों का भी खेल बिगाड दिया वो चाहे मैदान में हो या नहीं गड़ा उत्राखंट करांती दल जड़ इस वार आपको अच्छा प्रस्फोश्य दल देगा और बोर्ट परचेंटेज की साधे भी उत्राखंट कर करांती दल से बहुत अच्छा रहेगा जहां तक है एकना बहार हैं उनसे और राज़ी सेडियाइद में बहुं गणा जारा है चुब्सक्राइब बात चाहिए यह भी कहना चाहिए उसके चिदाशी में चिनाओ लगारा उसके पैसा बाटते हुए किस तरह से उसके चुनाओं में एक चोटा दन है एक उत्रा कंकरांदी तन चिनाओं में कितनी आ जाएंगे जीटों का आकलन तो अभी किनाओं नहीं हो जाते हैं क्यों आप तो आकलन लगा लेते हैं कि यहां पर यह कैंडिडेट मजबूत हैं यहां पर यह कैंडिडेट या फिर मैं नाम के साथ बोलूँ उप कि जीतने की उमीद नहीं है क्या सबकितने की उमीद है सब्सक्राइब कि सब्सक्राइब करेंगे यह उत्राखन करांती दल का जो शुनाओ चिन आपका भले कुरसी वह भी कई वार सीज हो गया आप मैं उस पर आ रहा हूं कि भई देखिए जिनको आपको जीतने की उमीद है मनोसर अगर गलत होगा तो उसको दुरूस कर दीज़ेगा अगर आपको जीतने की उमीद है जिनसे जीतनेकी उमीद है वो सत्ता को समर्थन दे चुके हैं और उत्रखंट कांती दल को चारो तो क्या गरंटी फिर सकता की गोर्ड में नी बैठ जाओंगे आप बिल्कुल नहीं बैठेंगे बिल्कुल नहीं और दूसरे किस बात की गरंटी दे रहें आप आप 2012 में बैठे जिनके साथ बैठे वो तो आपको लेगे एक तो धनुल्टी एक लेगे देव परियाग एक ले अब पिर से नहीं बैठोगे आप मैं आपको विश्वाइब जिदागा आपके तीवी के नाम किनवादू जहां से उमीद आपको खेर मनो सर ये ये सारे ये जो मोल भाव हैं, ये मोल भाव चल रहा है या भी या फिन नहीं चल रहा है भी? मनो सर का ओडियो प्लीज. जी मनो सर, continue. जी तिलर जी, मैंने का ये बदस्तू जारी है और ये खेल थायमात का सिर्फ कॉंग्रेस और भाजपाय में ही है, बल्कि दलकत, जो ये दोनों दल है, राश्य दल, इनके नेताओं में आपके में चल रहा है. सब्सक्ते पहले मैं यूकेटी की तरफ भी आना चाहूँगा, यूकेटी, ये जेड़ शूर है, ये पहला चुना है यूकेटी का बहुत समय बाद. इस समय लोगों का प्रिश्वास यूकेटी की तरफ बढ़ा है, इनका बोट परसंटेज बढ़ने वाला है, और यूकेटी ये बहुत बढ़े से समझत रही है, कि अगर हमने सरकार को समर्सम दिया, तो तैम आने है कि 2027 तक ये जिन्दा होने की कखार पर है यूकेटी, और ये संगठन को मजबूत करेंगे, लेकिन ये भी तया है कि अगर इनका सरकार से बहार से समसम दिया तब था ही है, और इस सरकार की गोज में बैड़ा है, यूकेटी समझेगा कि हमेसा के लिए खतम होगी है, मैं अरी पाठाक जी की बात पर आता हूँ, साट के जो भी वह सी पूर्बी सियम, तिर्वनलावाजी के गले में माला राने जनेगे, ये जदा दिया है कि कोश्यारी घुट अभी जिंदा है, इसमें ये ख्यालत पालने छोड़ दिजेगा, कि हाँ, वुक्यमंतरी आप बन जाईए, तो ये वही कॉंग्रेस में है, कॉंग्रेस में लखब बुड़ोला जी बोल रहे थे कि भाई वो तीन में एक साथ फोड़किश्मारे है, उन तीनों की मुष्काहाट आपने देखी हो थी, और तीनों के मन को भाबा होता, तो साथ सभाव तोरते लग रहा है, कि हम इखटे तो है, लेकिन बेटा जिसका जब चांट मिला, वही ग मनोज सर, अभी तो वह वाला नारे की तो बात ही नी कर रहे है, अब की बार साथ पार तो कोशिक करेंगे बेडा पार, वह वाला नारा चला था, देखे, मैं एक जोड़ा चाहूँ इसमें, जब भी, जब भी पबलिक गूमी हो जाती है, उसके पास कोई आपसर नहीं होते ह एक को दें कि दूसरे को दें, जब तीसरे को दो, और और सन की रूप में वह वाला तलास की कि कोई भी इसलायक नहीं कि कि इसको बोट दें, तो अकसर बोट में यह होता है कि वह सताफक्स की तरह भी जाता है, अब यहां भाजपा कितनी आगे, बढ़ेगी भवान जाने, लेकिन यह तैमानी है कि कॉंग्रेस बहुत बढ़ा सुवार करें इस बात है, नहीं हनी पाटक जी के चाहरे से आपने मुस्कुराइट छीन लेकिन हनी जी इत्फाक रखती है मनुच जी तो ग्राउंड जीरो पर कवर कर रहे हैं, यह कह रहे हैं कि अपकी 2017 नहीं है, 2022 है औ वोटर साइलेंट था, यह साइलेंट क्यों था वोटर? जनता में जोश उत्सा भार्ती जनता पार्टी के लिए देखा है, जो मैंने देखा है, मैं अपनी चीजे बता रही हूँ कि जनता हमें खुले दिल से फिर से स्विकार अच्छे वोट से कर रही है, और मनुच जी ने क्या देखा है, वो वो जाने, क्योंकि हर व्यक्ति की ह हर आखे होती है, slipped- अपना तरीका होता है। और वो बगत बताएगा आपकी जंता ने किसको कितने बोर से जिताया है लेकिन हाँ मैं यह भी फिर से मुख्यमंत्री बन रहे हैं यह बात यहां पर यह शुश्वी प्रढहन मंतरी नरेंद्र मोधी जी ने भी इशारा कर दिया था राजनाथ सिंग जी ने भी कर दिया था औ नहीं पर चाहाए। खुद मुख्यमंतरी बनने के लिए इनके बारी श्रावच जी एडी चोटी एक कर दिये थे कारेकरताओं को भी धर किनार कर दिये थे और आपस में सिर्फ फुटा-फुटाओं को लोगे लगपजी जल्दी से प्रभारी तक बदलवाने की पूरी पूर जो लगपजी को सुन लीजे मैंड़ एक मिनट लगपजी ये कहरे कि हर्दा जो हैं वो हार्दा हैं हार्दा वो फिर भी सपने देख रहे कि चुनाल जीतन हैं जिनके राजनीटी के चाहिए सकते हैं राजनीटी धुरी बन हुए हो उनमें इस राजनीटी की धुरी बनी रहती हैं तो ऐसा हरी शावती हो सकते हैं तीन लोग सब्सक्राइब पढ़ने और विरायक रहे हैं मंति रहे हैं और जुनाल जीते हैं और हारे भी जाते हैं ऐसा कोई बड़ी बासी लेकिन मैं यह कह सकता हूं कि हरी शावती पूर्वे मुक्यमंत्री हमारे पाजडी के बरिश ने था और पाजडी ने उन्हें विर सब्सक्राइब के मंत्री होंगे जिस्तन लेजे यह फास ही है कि जो हमने थे हाने जी कॉर्ड़ी है उनकी कहतना ना एक कारण दो है पहला कारण में आप से कह सकता हूं सत्रा के चुनाओं को आप देखोगे हमाज स्कीटों से मत देखे हमारे बोल्ट परसेंटेज में किरा सब्सक्राइब कर देखोगे जनता ने जो पान साल का कुशासन देखा है उसको लेकर जनता में जो परवर्तन का मूर था और कॉंग्रेश को समर्तन देनी की बात थी वो जो हमारे इस्टवाल जीरी मनो जी बोले वो यह कॉंग्रेश को चौतिस पर जनता चाहती थी कि उस राकर में कॉंग्रेश आये बलवर्तन हो और मैं आफसे कह रहा हूं कि मुझे जो लगता है कि कॉंग्रेश ए अच्छे भौमक के साथ रता में आगे हमें किसी के समर् दूसरी बात मैं आफसे कहरा हूं कि अगर जौरत पढ़ी तो कोई नया पीडियेफ खड़ा आगया तो कोई ने हरीश चंदुर्गापार आगय तो कोई स्वार्ट के साथ में के चलेंगे का तो सीधा बोल यहना सर आप ऐसे कहरें कि अमें जूरती नहीं पड़ेगी यह नहीं यह आपने का यह इसा हो गया तो तो मैंने आप से का ऐसा होगा तो जो लोग कॉंग्रेश के बिचाल दारा उसके में साख्यों के सहारे ही कोई सत्ता से बाहर कर रहे हैं तो तो तैस्ट पैस्ति को समर्धन मिल रहा है तो मनोज इस्टवाल जी की बात यह भी मानिये कि उन्होंने यह कहा है कि कॉंग्रेश से जादा ही सीट का इन्होंने आकलन किया है भारती जंता पार्टी का इसी से मान लीजे कि आप उनकी एक बात तो मान रहे हैं बुटोला जी और दूसरी बात को आप स्विकार करना तो क्या मुझ से बोलना तक पसंद नहीं करते हैं और दूसरी बात यह कह रहे हैं तिलक जी कि मतलब इसका कि जंता चाहती थी कि कॉंग्रेस की सरकार बने थी का क्या मतलब है जरह मुझे यह भी बता दे क्योंकि जंता जो चीज चाहती है उसको तो वो करके दिखा देती है जंता ने हमें इससे पहले स्विकारा तो इतने अ पिताबले जैसे हरी शरावत जी है वैसे ही बुटोला जी हो रहे हैं तो उताबला पन तो यही कहलाता है कि हरी शरावत जी के लिए तो मैंने एक टैग खुद स्वेम हनी पाठक ने एक टैगल बना दिया हरी सावाजी के लिए अती उतावलापन अती बचकाना हरकते करने वाले अती उतावलापन यक्ति तो वो उनमें है और वो उसको सिर्फ मुझे ही नहीं पूरे उत्राखंड की जनता क्या उत्तर प्रदेश वगेर आपका तो अनुभब बहुत अच्छा है यह 2016 वाली घटना है या फिर उससे पहले 19-20 कुछ भी होता है तो वह डैमिज कंट्रोल हो जाएगा ना मैडम हनी मैडम मतलब जैसे हो सकता है एक आपने बाई चांस वाली बाई चांस वाली बाई चांस अगर कुछ जैसा आप बता रहें अगर होता है तो हमें पॉजिटिव अगर हम लेकर चलते तो निगेटिव लेकर चलना चाहिए अगर कुछ होता है तो डैमिज कंट्रोल करने की स्थिती में भार्ती जन्ता पार्टी है मतलब एक चार्टेट प्लेन जो है वह पंतनगर की तरफ मूव करेगा और चाटट प्लेन जो है वह दरख दूक की तरफ है तो घरचीपूर में कुछ में कि अपने मत को बॉक्स में बंद कर दिया अच्छा क्या चल रहा है काशीपूर देव प्रयाग डैरादून रिशी के थारी तौई तो सिर्फ सेलेक्टिट पूछ रहा हूं कोई भी योद्धा कोई भी कारे करता को तावला नहीं होता है कि कमल जी सुना आपने मैंडम कह रही है कि चार्टेट प्लें कई भी मूव कर सकता है पंथ नगर से अगर काशीपूर जाना है तो पंथ नगर वाला मूव करेगा वनना फिर देरादून बेर प्रयाद जाना तो तो देरादून वाला मूव करेगा कमल गांड जी आप मेरी बात को अच्छे से सुना है ना आप जड़ा इसको पीर सही करके बताएी का कि मैंने नहीं करेगा थो नगर पास पीस है और मेरा हंस्ता हो चेहरा बापस वही आगया जो आप कह रहे ते मुसकान चलिगई ने ये तो हमेशा आपको मुझे परिशानी होई कि मैंने मुस्कुरा नहीं मैंने तो हमेशा मुस्कुरा नहीं थे घृब कंप कमल जी सुना आपने वह कि देर प्रियाग भी समझ रहे न आप जो बात में समझा रहा हूं कौन थे कॉंगरेस के ने यह बीजेपी वाले यह इनके पास अनुभा अच्छा है नहीं है यह इस अब हमारी पालिटी को पहीं है तो पर क्यों होगा है यह हमारी पालिटी को समर्दना दे यूपेटी कि चाहें हैं और हमें पार्टी कोई कमेंट नहीं देगी जा बताता हूं नहीं मैं मनो सर यह दावे इतर हैं लेकिन मनो सर एक बात बताईए ना इतिहास पो यही बताता है कि इस बार इस्तिती में नहीं हैं इस पार बार देखिए मैं पहले लग्पासिंग की बात पर ऑदाओं के उनका पॉस्टिंग परसेंट पेंट कुछ था रहे हैं यूँगे वह करेंडर बोत है बाजरता पादी जो पेंडर बारा में वह करेंडर बोत है अब जो कि परसेंट निए अब कि तरफिश जाएगा या फिर या फिर वह मार्पी तरफिश जाएगा या निडियों की तरफ जाएगा यह तरह करना चार अगर तोह जाता तो कॉंग्रेस आपकारी है यह तो है कॉंग्रेस समय सीटों की बड़त तो बना रही है जहां अरिज लावत की ने शिखुपा छोड़ा की मुख्यमंत्री बनुगा घर लठूगा उसका जबाब भी राजजितिक तोर पर ही दिया गया कुष्टीदी के तहली डॉक्टर कि ने बड़ी चालाकी से दिया कि मुख्यमंत्री अगर उपर से हाई कमान का आदेश हो तो मैं मुख्यमंत्री बनने को तैयार उसके पीछे रीजन यह है कि सब ज़ने पूरे उत्रा खंड के नेता जानते है कि गठ जोड में निशन का कोई शानी नहीं है डॉक्टर निश पूर्वाद्यक्स ने कहा चाहे अपने केहनार सिंग रावजी ने कहा चाहे पिर टीफ वह पुरूद पर पूरुद के लिए निशन भी का वक्तत्रा बहुत चतुराई भरा है और बहुत चालाकी सिक्टे साथ ऐसे धमेता है कि अगर प्रेसर पॉलिटिक्स होती है और वा यूकेटी का जीतेगा या फिर बासपा का जीतेगा हैजेक की नौबत आएगी तो मैं तयार बैठा हूँ रही बात बासपा की बासपा कहीं नहींने वाली मायवती पहले ही बता चुकी है कि वह बासपा को समर्थम देगी अब इसमें मुसीबतें बढ़ती है कॉंग्रेस क पराबरी के दौरता आए तो कॉंग्रेस पिठाड रहेगी ये मेरा मातना है अच्छा लगपज जी अब मुझे एक बात बिताए जो बात मैं मनोज जी की समझ पाया ये अती उतावलापन हनी जी सही नहीं कह रही कि अभी इंतजार करिये आप कह रहे है स्वेंबू की भई आप मैं ही मुख्य मंत्री बनूंगा फिर आपके पार्टी के नेता कह रहे है कि लड्डू खाओ लड्डू खाओ हमारी सरकार आ रही है अब आम आदमी पार्टी आप भी के नेता बोलते थे कि डमी कैंडिडेट उतारा बीजेपी के साथ मिलका डमी कैंडिडेट उतारे इन्होंने टिक्टो को बेचा है उनके नेताओं ने भी आरोप लगा है ऐसी सिटि में कांग्रेस कोई नक्सान पहुचा होगा और इतिहास यह बताता है कि इस मामने में कांग्रेस कमजूर रही है सरकार बनाने के अगर उनेसभी सिटिया आती है तू लगपच जी लगपच जी लगपच जी के आवाज आवाद नहीं आरी diagnostic लेकिन क्योंकि आप जानते हैं कि पर्देश की जनता एक सरकार को हटाना चाहती है और उस सरकार के विरुद मेरी बहुमत देता है तो क्यों कोई निर्दलिया और पाजिके उनके साथ जाएंगे जिसको पर्देश में जो 57 सीट से 88 सीट पर आएगी इतिहास को यहीं बताते हैं कि आपको जुरत पड़ी है परपेख्ज में और मानेहरीशावजी के बाद दिया है तो जीतिए इस परफ्ष्ट नहीं मिलता आप जानते हैं सारी शीजे इस परफ्ष्ट पहुमत के साथ यह सरकारें आई उनका जो विजन होता है जो दृष्ट होती है उनका रोड में पहुता है उसको टाहिक करने में असानी होती है अपने जो उत्राखंड के पर एक सोच और विजन होते सरकार उसको लागू करती है अच्छा तो वह जो समर्चंद दे रहे थे सारे ब्लेक मिलर थे नहीं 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 आप एक इस वह कि घटनाओं में मैं आप से कह सकता हूं कि हरी बार का पाजी सुन लेगा तो नराज हो जाएंगे आप से कह रहा है इस पर कहीं लोग ऐसा होते जो सता के साथ चलते और विकास के लिए आगे बढ़ते मैं इसलिए कह रहा है कौन सा विकास होता है यह सब जानते हैं छोड़िये ना आप मैं कह रहा है कि वह जो चौशार बारा में समर्चंद दे दे कौन पीतम पवार कॉंग्रेस विचार धारा के थे हरिदास कॉंग्रेस विचार धारा के थे मंत्र परसाची कॉंग्रेस विचार धारा के थे आपने दुर्गापाल जी के कॉंग्रेस विचार धारा के थे हमारे दने जी कॉंग्रेस विचार धारा के थे मैं आपकी बात यहां मैं किसी की जुरत नहीं पढ़ेगी हम अपने बल पर सरकार बना लेंगे अच्छा आपका विश्वास है चलिए हरी श्रावत को भी विश्वास है कि वो मुख्य मंत्री बनेंगे और हनी पाठक जी को भी विश्वास है कि अंग गणित के खेल में इधर उधर की बाजी हो सकती है तो ये ये खेल किस करवट बैठेगा ये अपने आप में दिल्चस्प होगा लेकिन कमल जी मेरी शुब कामराएं आपके साथ हैं कि कुरसी के चारो पाए बचे रहें बहुत बहुत शुक्रिया अब देखते हैं कि जाडू ने किसकी उमीदों पर जाडू फेरा लगपाज जी लेकिन मनोज जी ने तो हर बाल मुझे यही समझाया कि आम आदमी पाठी ने आप ही को नुकसान पहुचाया और हनी पाठक जी मेरी शुब कामराएं आपके साथ बहुत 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 शुक्रिया बहुत बहुत शुक्रिया लगपाजी आपका भी तो यह थी उत्राखंड की सियासत के अंगड़ित के उस खेल की कहानी जिसमें संकेश संदेश साफ है हर दल यह समझ कर बैठा है कि इस बात 19-20 वारी कहानी हो और अब उन नेताओं को फिर 2017 इतिहास के कौन से पन्ने से पलट कर नई कहानी इस बार 2022 में लिखी जाती है नमस्कार जहिंद भारत जया उत्राखंड